हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे इस चैनल के एक और नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। दोस्तों यूजुअली नॉनवेज खाने वाले लोग चिकन या मीट का सेवन ज़्यादा करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि चिकन या मीट में क्या ज़्यादा फायदेमंद होता है और किससे आपकी सेहत को नुकसान हो सकता है? आज के इस वीडियो के ज़रिए हम आपको यही बताने जा रहे हैं कि सेहत के लिए चिकन या मीट में क्या ज़्यादा फायदेमंद और नुकसानदायक होता है। चिकन और मीट दोनों नॉन वेज हैं, लेकिन इन दोनों में काफ़ी अंतर है। इनके बारे में सबसे पहले तो यह जानना ही दिलचस्प होता है कि आखिर में मटन को रेड मीट और चिकन को व्हाइट मीट क्यों कहा जाता है। रेड मीट में मायोग्लोबिन की ज़्यादा मात्रा होती है, जिसके कारण वे रेड होते हैं। मायोग्लोबिन एक तरह के सेल्स होते हैं जो मसल्स में ऑक्सीजन पहुंचाने का काम करते हैं। यही कारण है कि रेड मीट व्हाइट मीट की तुलना में ज़्यादा डार्क होते हैं। रेड मीट में बीफ, पोर्क और लैम्ब शामिल होते हैं। वहीं व्हाइट मीट को पोल्ट्री मीट भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें सामान्यतः चिकन की ही बात की जाती है। रेड और व्हाइट मीट में सबसे बड़ा फर्क दोनों में मौजूद फैट से होता है। जी हाँ, व्हाइट मीट में फैट बहुत कम होता है, लेकिन रेड मीट व्हाइट मीट से बिल्कुल अलग होता है। रेड मीट में बहुत ज़्यादा फैट होता है। दोस्तों, क्या आपको मालूम है कि व्हाइट मीट यानी चिकन से हमारा शरीर 80% तक प्रोटीन लेता है, जबकि रेड मीट से सिर्फ चौहत्तर फीसदी प्रोटीन ही ले पाता है। चलिए दोस्तों, बात करते हैं मटन यानी रेड मीट खाने के क्या फायदे होते हैं। रेड मीट खाने से काफ़ी फायदे हो सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको ये ध्यान में रखना होगा कि आप उसे सीमित मात्रा में ही खाएं। रेड मीट यानी मटन में iron, zinc, phosphorus, creatine, vitamin B twelve, riboflavin, niacin और थियामिन प्रचुर मात्रा में होता है। रेड मीट में काफ़ी मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है, इसलिए अधिकतर बॉडी बिल्डर, एथलीट्स और फिटनेस फिक्र इसका सेवन करते हैं। ये सभी पोषक तत्व रेड मीट में पाए जाते हैं, लेकिन इसके बावजूद रेड मीट का सीमित मात्रा में ही सेवन करना चाहिए। इसकी जगह सी फूड या अन्य हाई प्रोटीन फूड खाए जा सकते हैं। मटन से नुकसान की बात करें तो मटन से नुकसान ये है कि इसमें कोलेस्ट्रॉल अधिक मात्रा में होता है, इसलिए दिल की बीमारी से ग्रसित और डायबिटीज़ के रोगियों के लिए मटन नुकसानदायक हो सकता है। मटन में आयरन की मात्रा ज़्यादा होने के कारण इससे आंतों का कैंसर यानी इंटेस्टिनल कैंसर होने की भी संभावना होती है। इसके अलावा इसमें काफ़ी मात्रा में सैचुरेटेड यानी अनहेल्दी फैट पाया जाता है, जो बॉडी में फैट के रूप में स्टोर हो सकता है, जिससे आपका वजन तेजी से बढ़ सकता है। साथ ही साथ इसके अधिक सेवन से खराब कोलेस्ट्रॉल लेवल भी बढ़ जाता है। दोस्तों, हमें रेड मीट के रोजाना सेवन से बचना चाहिए। यदि आप खाना चाहते हैं तो हफ्ते में दो बार इसका सेवन कर सकते हैं। ये हेल्दी तो है, लेकिन इसकी लिमिटेशन जरूरी है। दोस्तों, आइए अब बात करते हैं चिकन की। चिकन खाना रेड मीट से तो फायदेमंद ही रहता है। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आपको रेड मीट की जगह चिकन खाने से ज़्यादा फायदा होगा। 100 ग्राम चिकन से आपको लगभग एक सौ संतानवे कैलोरी ऊर्जा मिलती है और अन्य मीट की तुलना में यह आसानी से हजम भी हो जाता है। चिकन में प्रोटीन बहुत ज़्यादा होता है। लगभग 100 ग्राम चिकन में 27 ग्राम प्रोटीन पाया जाता है। ये शरीर के विकास के साथ साथ बॉडी के मसल्स के लिए भी बहुत ज़रूरी होता है।
चिकन्स न केवल प्रोटीन का अच्छा सोर्स है, बल्कि यह विटामिन और मिनरल्स का भी अच्छा सोर्स माना जाता है। चिकन में आयरन, सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम जैसे मिनरल्स के साथ साथ vitamin A, vitamin C, vitamin B six भी अधिक मात्रा में पाया जाता है। चिकन खाने के बहुत से फायदे होते हैं, किंतु कुछ मामलों में नुकसान हो सकता है। यदि आप अधिक मात्रा में चिकन का सेवन करते हैं तो इसका आपके स्वास्थ्य में प्रतिकूल असर हो सकता है, क्योंकि चिकन का सेवन करने से सैल्मोनेला और कैम्पिलोबैक्टर और अन्य बैक्टीरिया आदि के फैलने की संभावना बहुत अधिक होती है। अधिकांश चिकन शॉप में बीमार या संक्रमित चिकन को बेचा जाता है, जिनका सेवन करना आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है। दोस्तों, क्या आपको मालूम है कि ग्रिल्ड चिकन में अमीनोमिथाइल फिनाइलिमिडाजो और पायरिडीन पाया जाता है, जो ब्रेस्ट और प्रोस्टेट कैंसर के कारण हो सकते हैं। इसके अलावा पोल्ट्री मुर्गियों को तेजी से बढ़ने के लिए उन्हें आर्सेनिक खिलाया जाता है। यदि हम ऐसे चिकन का इस्तेमाल करते हैं तो हमें कैंसर सहित नर्व की बीमारी हो सकती है। दोस्तों, किसी भी चीज़ का सेवन करने में सबसे ज़रूरी बात तो ये है कि आप कितनी मात्रा में उसका सेवन करते हैं। अगर आप चिकन या मीट दोनों में से किसी भी एक चीज़ का सेवन अधिक मात्रा में करेंगे तो उससे आपको फ़ायदे की जगह नुकसान ही होगा। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में आपको दी गई सारी जानकारी समझ में आ गई होगी। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और ऐसे ही नॉलेज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।